हेलो गाइस, मेरे चैनल पर नए हैं तो subscribe and like comment share ज़रूर करें।
महिमा जी और दीक्षा जी को जयपुर में देखकर देव और हर्षित दोनों शौक हो जाते हैं और बाकी के परिवार वाले उन्हें देखकर बहुत खुश होते हैं। महिमा जी ईश्वरता को देखकर बहुत खुश होती है और सभी अपनी बातों में बिज़ी हो जाते हैं और वहीं दूसरी तरफ़ सिद्धार्थ अपनी पढ़ाई पूरी करके जोधपुर वापस आ जाता है, जिसे देखकर विक्रम और वंदना जी बहुत खुश होते हैं।
अब आगे जयपुर में पूरे महल में आज खुशी का माहौल छाया था, सभी हॉल में बैठे बातें कर रहे थे। थोड़ी ही देर में ऐश्वर्या और दादी की अच्छी दोस्ती हो गई थी और दोनों हंस हंस कर एक दूसरे से बातें कर रही थी, जिसे देखकर देव और हर्षित भी शौक थे। देव अपनी आंखें को बड़ी बड़ी करके दादी और ऐश्वर्या को देख रहा था। फिर देव वैसे ही उन्हें देखते हुए हर्षित से कहता है, बड़े भैया, क्या मैं अभी सपना देख रहा हूँ? जिसे सुनकर हर्षित देव के हाथ में ज़ोर से चिमटी काटता है, जिससे देव के मुँह से आह निकल जाती है और देव गुस्से में अपने हाथ को मलते हुए हर्षित से कहता है, आपने मुझे चिमटी क्यों काटी? जिस पर हर्षित उसके कंधे में हाथ रखकर बड़े ही आराम से कहता है, ताकि आपको यकीन हो जाए कि ये सब सपना नहीं सच है। जिसे सुनकर देव अपना मुँह बना लेता है और अपने आप से कहता है हाँ तो आप बोलकर भी तो बता सकते थे इसमें इतनी ज़ोर से चिमटी काटने की क्या ज़रूरत थी। दरअसल महिमा जी एकांश के अलावा किसी से भी इतने प्यार से बात नहीं करती है, क्योंकि एकांश उनके सबसे प्यारा पोता जो है। दादी ऐश्वर्या को एकांश के बचपन के किस्से सुना रही थी, जिसे सुनकर ऐश्वर्या खुद को हंसने से रोक नहीं पाती है। जब संध्या जी और जय जी ऐश्वर्या को इतना खुश देखते हैं तो दोनों की आँखें खुशी से नम हो जाती है और संध्या जी ऐश्वर्या को देखकर अपने मन में कहती है, हमने आपके लिए जो फैसला लिया है वो ज़रूर आपको इस समय गलत लगे, लेकिन हमें पता है आपके लिए यही सबसे अच्छा होगा। सभी की बातें चल ही रही थी कि तभी एकांश रजत के साथ अंदर आता है। ऐश्वर्या जैसे ही एकांश को देखती है उसका दिल धड़कना ही भूल जाता है, क्योंकि एकांश अभी बहुत हैंडसम लग रहा था। जब महिमा जी एकांश को आते देखती है तो उसे देखकर बहुत खुश होती है, लेकिन गुस्सा होने का नाटक करके कहती है, अब मिल गया आपको टाइम अपनी बूढ़ी ग्रेनी से मिलने का। अपनी ग्रेनी को गुस्से देखकर एकांश उनके पास घुटने के बल बैठकर उनका हाथ प्यार से पकड़कर कहता है, ग्रेनी आपको तो पता है न कि हमें कितना काम रहता है, फिर भी आप हमसे ऐसा कह रही है। जिस पर महिमा जी कहती है, हाँ क्यों नहीं, अब तो आपके लिए का ही सब कुछ है, हम थोड़ी ना आपके कुछ लगते हैं। जिस पर एकांश उन्हें समझाते हुए कहता है, आपसे ये सब किसने कहा, आपको को तो पता है न कि हमारी जान आप में बसती है। ये सब एकांश महिमा जी कह रहा था, लेकिन उसकी नज़रें तो सिर्फ़ ऐश्वर्या पर ही थी, जिसे महिमा जी ने भी देख लिया था, जिसे देखकर वो मन ही मन मुस्कुरा देती है। फिर दादी कहती है, अच्छा ये सब छोड़े और आए हमारे पास बैठे, और इतना कहर अपनी दूसरी तरफ़ एकांश को बैठा लेती है।
और अपनी आंखों से दीक्षा जी को कुछ इशारा करती है, जिसे देखकर दीक्षा जी भी उन्हें कुछ इशारा करती है। फिर दादी ऐश्वर्या को एकांश के बचपन के किस्से सुनाने लगती है, जिसे सुनकर ऐश्वर्या के चेहरे पर स्माइल थी, जिसे देखकर एकांश भी मुस्कुरा देता है। दादी ऐश्वर्या को हंसते हुए बताती है, आपको पता है बेटा, जब बंटू छोटा था ना तो इसे रात में अकेले सोने में बहुत डर लगता था, इसलिए हमेशा रात को उठकर हमारे पास सोने आ जाते थे। तो ऐश्वर्या कंफ्यूज होकर दादी से पूछती है, दादी ये बंटू कौन है? जिस पर देव खुश होकर ऐश्वर्या से कहता है, अरे प्रिंसेस, बड़े भैया के बचपन का नाम बंटू है। जिसे सुनकर ऐश्वर्या हंसते हुए अपने मन में कहती है, वाह, तो मिस्टर खड़ूस का निक नेम बंटू है। वही जब एकांश बंटू नाम सुनता है तो वो अपना मुंह बना लेता है, जिसे देखकर ऐश्वर्या की मुस्कान और बड़ी हो जाती है और ऐश्वर्या एक्साइटेड होकर पूछती है, फिर उसके आगे क्या होता था दादी? तो दादी एकांश की तरफ देखकर कहती है, शुरुआत में तो हम इन्हें वापस इनके कमरे में छोड़ आते थे, लेकिन जब सुबह जाकर हम इन्हें ढूंढते थे तो ये हमें अलमारी में कपड़ों के सोते मिलते थे और हमारे पूछने पर बताते थे कि रात में इन्हें डर लग रहा था, इसलिए अलमारी में जाकर सो गए। जिसे सुनकर ऐश्वर्या के साथ वहां बैठे सभी लोग बहुत हंसते हैं। तभी देव कहता है, वाह बड़े भैया, आप तो छोटे में बहुत बहादुर थे, अकेले अलमारी में सोते थे, और इतना कह के जोर जोर से हंसने लगता है। देव की बातें सुनकर एकांश उसे अपनी लाल आंखों से गुस्से से देखता है, जिसे देखकर देव डर जाता है और चुप हो जाता है। फिर एकांश ऐश्वर्या की तरफ देखकर अपने मन में कहता है, अभी हंस लीजिए आप, आपको तो हम बाद में बताते हैं। हंसते हुए ऐश्वर्या कहती है, और क्या क्या करते थे दादी बचपन में बंटू जी? और इतना कहकर एक टेढ़ी नज़र एकांश के ऊपर डालती है। एकांश को गुस्से में ऐश्वर्या को ही देख रहा था, वो अपनी दादी से थोड़ा चिढ़कर कहता है, ग्रेनी अब मैं बड़ा हो गया हूँ, प्लीज आप मुझे ये बंटू कहना बंद करिए। जिसे सुनकर दादी उसके गाल खींचते हुए कहती है, आप चाहे कितने भी बड़े क्यों न हो जाए, हमारे लिए हमेशा आप हमारे बंटू ही रहेंगे। ऐसे ही सभी की बातों से महल में चहल पहल मची रहती है। थोड़ी देर बाद सभी खाना खाते हैं और तब तक कार्तिक भी ऑफिस से वापस आ गया था। रात में पूरे आसमान में चांदनी फैली हुई थी और चांद हल्के बादलों के पीछे छुपा था। ठंडी ठंडी हवाएं चल रही थी, पूरा महल लाइट से चमक रहा था। वहीं आज सभी बाहर गार्डन में अपने बड़ों और छोटों की मंडली बनाकर अलग अलग बैठे थे। एक तरफ जय जी, संध्या जी, महिमा जी, दीक्षा जी, राघवेंद्र जी और वीर जी सभी की महल के गार्डन में बैठकर अपनी जरूरी बातें करते, तो वही एकांश, ऐश्वर्या, हर्षित, हर्षिता, देव और कार्तिक इन सभी की अलग ही खिचड़ी पक रही थी।
एकांश इन सब में शामिल नहीं होना चाहता था, लेकिन देव और हर्षिता के फोर्स करने पर उसे मानना पड़ा। देव और हर्षिता दोनों कुछ सोच रहे थे। दोनों को किसी गहरी सोच में डूबे देखकर ऐश्वर्या कार्तिक से इशारे में इसके बारे में पूछती है। तो कार्तिक धीरे से जाकर हर्षिता के कान में पूछता है, लिटिल प्रिंसेस आप क्या सोच रही है?
कार्तिक की बात सुनकर हर्षिता अपने होश में आती है और कहती है, कार्तिक भैया हम ये सोच रहे हैं कि आखिर इन सभी की वहाँ कौन सी इम्पोर्टेंट बातें चल रही है जो उन्होंने हमें वहाँ से भगा दिया। हर्षिता की बात सुनकर ऐश्वर्या हर्षिता को समझाते हुए कहती है, हर्षिता हमें बड़ों की बातों के बीच में नहीं पड़ना चाहिए, समझिए आप।
जिस पर हर्षिता मासूम बच्चों की तरह हाँ में अपना सर हिला देती है। फिर ऐश्वर्या अपनी चेयर से उठते हुए सभी से कहती है, अच्छा तो ठीक है, हमें तो बहुत नींद आ रही है, इसलिए हम जा रहे हैं सोने, गुड नाइट। और इतना ऐश्वर्या गार्डन से महल के अंदर चली जाती है। ऐश्वर्या को जाते देख एकांश भी अपने किसी इम्पोर्टेंट कॉल का बहाना बनाकर वहां से चला जाता है।
जिसे देखकर कार्तिक मन ही मन बहुत हंसता है। वही दूसरी तरफ जय जी और महिमा जी दोनों गंभीर होकर बैठे थे और बाकी सब भी उनकी बातें सुन रहे थे।
जय जी महिमा जी से कहते हैं, काकी सा अब समय आ गया है, 20 साल पहले हमने जो तय किया था उसे पूरा किया जाए।
जिसे सुनकर महिमा जी मुस्कुराकर कहती है, हमें इसमें कोई परेशानी नहीं है। फिर थोड़ा गंभीर होकर कहती है, लेकिन अगर हमारे दुश्मनों को इस बारे में पता चल गया तो कहीं हमारे बच्चों के लिए कोई नई परेशानी न खड़ी हो जाए।
तो वीर जी कहते हैं, काकी सा हम आपकी बात को समझते हैं, लेकिन अब हमारे बच्चे बड़े हो गए हैं, वो अपनी सारी परेशानियों का सामना खुद कर सकते हैं। तो महिमा जी कहती है, ठीक है तो फिर हम सहमत हैं। तभी बीच में संध्या जी कहती है, हमें पता है आप सभी ने फैसला किया है वो हमारे बच्चों के लिए सही है, लेकिन एक बार हमें इस बारे में अपने बच्चों से भी पूछ लेना चाहिए। संध्या जी की बातों से सभी सहमत होते हैं और हाँ में अपना सर हिलाते हैं। तो कहानी में आगे क्या होने वाला है, संध्या जी किस लिए परेशान है और सभी किस काम को पूरा करने की बात कर रहे हैं और एकांश और ऐश्वर्या की जिंदगी पर इसका क्या असर पड़ेगा। दादी ऐश्वर्या को एकांश के बचपन के किस्से सुनाती है और एकांश के बचपन का नाम बताती है, जिसे सुनकर ऐश्वर्या और बाकी के परिवार वाले सभी बहुत हंसते हैं और एकांश ये सब सुनकर गुस्सा हो जाता है। वही रात में ऐश्वर्या सभी से गुड नाइट कहकर महल के अंदर चली जाती है और थोड़ी देर एकांश भी अपना इम्पोर्टेंट कॉल रिसीव करने महल में अंदर चला जाता है। अब आगे ऐश्वर्या अपने कमरे में जाकर कमरे का दरवाज़ा अंदर से बंद कर लेती है, फिर अपना मोबाइल निकालकर किसी को कॉल करती है।
टू रिंग के बाद दूसरी तरफ़ से कोई कॉल उठाता है। कॉल के उठते ही ऐश्वर्या अपनी बालकनी में जाकर कहती है, जोया मैंने जो काम कहा था वो हुआ।
जी ये जोया है ऐश्वर्या की सेक्रेटरी और कार्तिक की बहन। तभी दूसरी तरफ़ से जोया की प्यारी लेकिन रौबदार आवाज़ आती है, यस मैम आपका काम हो गया है, अब आप वहाँ जा सकती है। जिसे सुनकर ऐश्वर्या के चेहरे पर डेविल स्माइल आ जाती है। फिर ऐश्वर्या कहती है, ठीक है तो तुम भी यहाँ आने की तैयारी कर लो। तो जोया चौंक कर कहती है, क्या मैं? इससे पहले वो कुछ कहती आगे कुछ कहती ऐश्वर्या अपनी कड़क आवाज़ ने कहती है, इट्स माय ऑर्डर.
जिसे सुनकर जोया का चेहरा उतर जाता है और वो उदास होकर कहती है, ठीक है।
जोया को उदास देखकर ऐश्वर्या उसे समझाते हुए कहती है, आप एक बार इंडिया आ जाए फिर मैं तुम्हें सब समझा दूँगी।
जोया भी ऐश्वर्या की बात को समझती है और सिर्फ़ हाँ कहती है। और थोड़ी देर और बात करने के बाद ऐश्वर्या कॉल कट करके रूम में आ जाती है और अपने कपड़े लेकर बाथरूम में चली जाती है। थोड़ी देर बाद ऐश्वर्या अपने कपड़े बदलकर बाथरूम से बाहर आकर बिस्तर पर लेटने वाली होती है कि तभी कोई ऐश्वर्या के कमरे का दरवाज़ा खटखटाता है, जिससे चिढ़कर ऐश्वर्या अपने आप से कहती है, अरे यार, अब कोई मुझे चैन से सोने भी नहीं देता। इतना कहकर वो अपनी आँखें बंद किए ही दरवाज़ा खोलने जाती है। ऐश्वर्या दरवाज़ा खोलकर अपने सामने खड़े इंसान को देखती है तो उसकी पूरी नींद उड़ जाती है, वो अपनी आँखें बड़ी बड़ी उसे देखने लगती है। तभी ऐश्वर्या थोड़ा हड़बड़ा कहती है, अरे बंटू जी, आप यहाँ मेरा मतलब एकांश जी। ऐश्वर्या की बातें सुनकर एकांश उसे घूर कर देखने लगता है। जब ऐश्वर्या देखती है कि एकांश उसे अपनी नीली आँखों से उसे घूर रहा है तो वो अपने मन कहती है, अरे यार ये मिस्टर बंटू, मेरा मतलब खड़ूस मुझे घूर क्यों रहे हैं? दोनों खामोश होकर एक दूसरे को देख रहे थे। तभी ऐश्वर्या खामोशी को तोड़ते हुए थोड़ा हिचकिचाकर एकांश से पूछती है, आपको मुझसे कुछ काम था? ऐश्वर्या की आवाज़ सुनकर एकांश अपने होश में आता है और ऐश्वर्या की आँखों में देखते हुए कहता है, क्या हम यही दरवाजे पर खड़े होकर बात करें? एकांश की बात सुनकर ऐश्वर्या को अपनी गलती का एहसास होता है और वो अपने सर पर मारते हुए अपने मन में कहती है, मैं भी पूरी पागल हूँ। फिर झूठा मुस्कुराकर एकांश से कहती है, ओ सॉरी, आइए न अंदर। इतना कहकर दरवाजे के सामने से हट जाती है। तो एकांश कमरे के अंदर जाकर पूरे कमरे को अच्छे से देखता है। तभी एकांश को देखकर ऐश्वर्या अपना मुँह बनाकर देखती है और कहती है, कमरे को तो ऐसे देख रहे हैं जैसे पहले यहाँ आए ही न हो, हूँ मिस्टर खड़ूस कहीं के। ऐश्वर्या को अपने आप से बात करते देख एकांश उसे अपनी छोटी आँखें करके देखते हुए कहता है, आपने अभी कुछ कहा? एकांश की आवाज़ अभी थोड़ी सख्त थी।
जिसे सुनकर ऐश्वर्या अपना सर न में हिलाते हुए कहती है, नहीं तो हमने तो कुछ नहीं कहा। फिर ऐश्वर्या एकांश को सोफे पर बैठने का इशारा करती है। ऐश्वर्या अब सीरियस होकर एकांश से पूछती है, बताइए क्या काम था आपको हमसे? जिस पर एकांश भी सीरियस होकर कहता है, वो हम कंपनी के बारे में आपसे कुछ पूछना चाहते थे। तो ऐश्वर्या हाँ में अपना सर हिलाकर कहती है, जी पूछिए। तो एकांश कहता है, मुझे पता चला है आपकी कंपनी के शेयर होल्डर्स को विक्रम चौहान के असिस्टेंट के साथ देखा गया था। ऐश्वर्या बड़े ध्यान से एकांश की सारी बातें सुन रही थी। तभी एकांश आगे कहता है, मुझे लगता है कि विक्रम जरूर कोई नई चाल चलने वाला है, इसलिए आपको पहले से तैयार रहना चाहिए। एकांश की बात सुनकर अब ऐश्वर्या के चेहरे पर शातिर मुस्कान लाकर एकांश से कहती है, आप इन सब की फिक्र मत करिए क्योंकि हमने पहले ही इसका इलाज ढूंढ लिया है। ये जान पाना बहुत मुश्किल था कि ऐश्वर्या के दिमाग में क्या चल रहा है। जिस पर एकांश पूछता है, क्या मतलब आपका? जिसका ऐश्वर्या कोई जवाब नहीं देती, बस मुस्कुराती रहती है। ऐश्वर्या की शातिर मुस्कान देखकर एकांश कंफ्यूज होकर अपने मन में कहता है, अब इनके दिमाग में कौन सा नया प्लान चल रहा है? फिर एकांश एक लंबी सांस लेकर अपने मन में कहता है, आपके और कितने नए रूप है जो अभी तक हमसे छिपे हैं। दरअसल एकांश जब भी ऐश्वर्या को देखता है उसे ऐश्वर्या एक नए रूप में मिलती है, जैसे कभी निडर शेरनी तो कभी भोली भाली मासूम लड़की तो कभी सबकी केयर करने वाली, जिन्हें देखकर एकांश कंफ्यूज था कि आखिर इनमें से सही कौन है। तभी ऐश्वर्या भी एकांश की आंखों में देखकर अपने मन में कहती है, जब तक हम खुद नहीं चाहते तब तक आप हमारे बारे कुछ नहीं जान सकते मेरे प्यारे बंटू जी। इतना कहकर ऐश्वर्या फिर से मुस्कुराकर अपनी आगे आ रही बालों की लिटों को बड़े आराम से अपने कान के पीछे कर लेती है। ऐश्वर्या की मुस्कान देखकर एकांश का खुद से काबू खोने लगता है, लेकिन फिर भी वो खुद को कंट्रोल करके अपने मन में कहता है, अरे यार, अगर आप ऐसे ही मुस्कुराते रहोगी तो हम तो अपने आप को कैसे संभालेंगे। और इतना कहकर एकांश अपनी जगह से खड़ा होकर कहता है, रात बहुत हो गई है, अब आपको सो जाना चाहिए। और इतना कहकर बिना ऐश्वर्या की तरफ देखे कमरे से बाहर निकल जाता है। एकांश को ऐसे अचानक से जाते देख ऐश्वर्या कंफ्यूज हो जाती है और खुद से कहती है, अब इन्हें क्या हुआ, अचानक से चले गया, थोड़ी देर पहले तो सब ठीक था। ऐश्वर्या फिर सोफे से उठकर अपने बिस्तर पर लेटते हुए कहती है, मुझे क्या, अभी तो बस मुझे सोना है। और इतना कहकर वो अपने पिलो को गले लगाकर सो जाती है। वहीं दूसरी तरफ ऐश्वर्या के कमरे से निकलने के बाद एकांश अपने कमरे में जाकर सीधा शावर लेने चला जाता है और उसके नीचे खड़ा रहता है। एकांश की पूरी बॉडी पर पानी से भीग चुकी थी और एकांश के बालों से पानी टपक रहा था। इस समय एकांश बहुत हॉट लग रहा था, अगर कोई लड़की उसे ऐसे देख ले तो पागल ही हो जाए।
एकांश अपने आप को शांत करने की कोशिश कर रहा था, लेकिन शावर का ठंडा पानी भी एकांश को शांत नहीं कर पा रहा था। एकांश को बार बार ऐश्वर्या का हंसते हुआ चेहरा और उसके बाल संवारना दिख रहा था, जिससे एकांश पागल हो रहा था। एकांश दीवार पर जोर से घूंसा मरते हुए खुद से कहता है, क्यों आखिर क्यों तुम्हें देखकर मुझे अपने आप पर कंट्रोल नहीं रहता, क्यों हर वक्त मुझे सिर्फ तुम्हारा दिखता है, क्यों? तभी एकांश को ऐश्वर्या और कार्तिक के ऑफिस में साथ होने की याद आ जाती है, जिसे याद करके एकांश का गुस्सा और बढ़ जाता है। एकांश अभी भी यही सोच रहा है कि ऐश्वर्या और कार्तिक दोनों में रिलेशनशिप में है।
आधे घंटे बाद एकांश बाथरूम से बाहर आता है और आकर अपने मोबाइल में देखता है कि रजत की फाइव मिस्ड कॉल पड़ी थी।
रजत की मिस्ड कॉल देखकर एकांश की भौहें तन जाती है। फिर एकांश रजत को कॉल रिटर्न करता है। एक ही रिंग में रजत कॉल उठा लेता है। रजत एकांश से कहता है, सर, हमारे सोर्सेज से पता चला है कि यूरोप की डेविल प्रिंसेस बहुत जल्द ही मुंबई शिफ्ट हो रही है। जिसे सुनकर एकांश अपनी रूड आवाज में कहता है, और क्या पता चला? तो रजत आगे कहता है, वो दो दिन बाद फिर से इंडिया आ रही है। तो एकांश कहता है, मुंबई के सारे एयरपोर्ट में हमारे गार्ड्स को लगा दो और इस बार हर हाल में मुझे वो चाहिए। फिर अपने आप से कहता है, जरा मैं भी तो देखूं आखिर उसमें ऐसा क्या है जो उससे पूरा लंदन डरता है। तभी दूसरी तरफ से आवाज आती है, सर, सर, जिसे सुनकर एकांश गुस्से में कहता है, सुनाई देता है मुझे, बेहरा नहीं ही मैं, और उसके बारे में अगर कुछ भी पता चले तो मुझे इन्फॉर्म करना। इतना कहकर एकांश कॉल कट कर देता है। तभी रजत अपने मोबाइल को देखते हुए कहता है, सर हमेशा गुस्से में ही क्यों रहते हैं, हमेशा मुझे डांटते हैं। इतना कहकर रजत रोनी सी सूरत बना लेता है। दूसरी तरफ एकांश कॉल कट होने के बाद शातिर हंसी हंसते हुए खुद से कहता है, अब इस बार तो तुमसे मुलाकात होकर ही रहेगी, सो ऑफ माय वर्ल्ड. फिर जाकर एकांश भी से जाता है। तो आगे की कहानी में क्या होने वाला है, ऐश्वर्या के दिमाग में कौन सा नया प्लान चल रहा है और एकांश डेविल प्रिंसेस को क्यों ढूंढ रहा है? क्या एकांश को डेविल प्रिंसेस मिलेगी और क्या एकांश को पता चलेगा कि ऐश्वर्या ही यूरोप की डेविल प्रिंसेस है? प्लीज फोल्डेड हैंड्स चैनल को subscribe and like comment share जरूर करें।